नमस्ते, राम राम। आज का मुद्दा है budget और middle class. तो कुछ महानुभाव मानते हैं कि budget में middle class के लिए कुछ नहीं रहता है और इनका मानना बिल्कुल सही है। Budget में middle class के लिए क्यों कुछ नहीं रहता है? क्योंकि middle class के पास वोट बहुत कम है। 140 करोड़ का देश है, जिसमें से 20 करोड़ 25 करोड़ लोग हैं middle class, तो उनकी संख्या भी कम है और ये सब एक एक वोट लेके बैठे हैं। लेकिन समस्या इससे और भी बड़ी गहरी है। इसमें से कई लोग हैं जो अपॉलिटिकल है, जो खुद को कहते हैं हमें पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं, ये वोट देने जाते ही नहीं हैं। और कुछ लोग हैं वो वोट देने जाते हैं और जाके नोटा दबाते हैं बड़े शान से और बोलते हैं हम तो महान आत्मा हैं, हम तो सरकार को टैक्स देते हैं, हम सरकार से कुछ लेते भी नहीं हैं। और जो लोग सरकार से लेते हैं, जिनको ज़रूरत पड़ती है, जो गरीब हैं, वो कमाने के लायक भी नहीं हैं, इसलिए वो बेचारे गरीब हैं। तो पहली बात तो ये चीज़ें स्थितियों पर निर्भर थी कि ये किसी वजह से किसी कॉलेज से, इंजीनियरिंग कॉलेज से, लॉ कॉलेज से सी ए वी ए पढ़ लिए, थोड़ी बहुत कमाई कर लेते हैं, जो कि गरीब लोगों से ज़्यादा है। इनमें इनकी महानता का कोई स्रोत नहीं है। और ये विचार, ये जो विचार है, ये हमें सरकार से कुछ नहीं चाहिए, हम अपनी रोटी खुद कमा लेते हैं, यही पतन का कारण है middle class का। क्योंकि middle class को करना ये चाहिए कि वो एक वोट लेके ना बैठे। एक व्यक्ति है middle class का, वो आराम से आराम से 20 वोट इकट्ठा कर सकता है। वो साल का दस पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये खर्चा करके 20 वोट इकट्ठे कर सकता है। और 20 वोट इकट्ठे करने से उसको क्या फ़ायदा है, मैं ये भी बताता हूँ। पहले हम समझते हैं कि पॉलिटिशियंस middle class का वोट क्यों नहीं खरीदना चाहते, क्योंकि middle class का वोट बहुत महंगा है। Middle class जो है वो अपने साल की सैलरी, जो पैकेज होता है, उसको अपनी आय मानता है। किसी की समझिए दस लाख, बीस लाख, तीस लाख, ये पैकेज है प्री टैक्स। ये middle class की ऐसी आमदनी होती है, वो इसको कहता है आय। और अक्सर ये देखा जाता है कि आय से दस गुना पैसे का जब लालच दिया जाता है तो आदमी वोट देने के लिए आकर्षित होता है। जैसे किसी की बारह लाख की आय है, उसे सवा लाख के लिए मतलब सरकारी ऑफिस के, इस सरकारी ऑफिस के, उस सरकारी ऑफिस के, यहाँ के वहाँ के चक्कर लगवाए जाए तो वो ज़्यादा प्रभावित नहीं होगा। लेकिन जो लोअर middle class है, जो गरीब क्लास है, वो बड़ा स्मार्ट है। वो अपने दिन की आय जोड़ता है, दिन की आय उसकी पाँच सौ रुपये, छः सौ रुपये मजदूर सबसे, देखिए पॉलिटिशियन के टारगेट पे सबसे गरीब आदमी है, क्योंकि वो भी एक वोट दे देता है। अब जो छः सौ रुपये कमाता है उसका साल का छः हज़ार का लालच दे दो, राशन पानी बिजली छः हज़ार की मुफ्त दे दो, वो खुश, क्योंकि वो उसे जाना है चार दिन, पाँच दिन पाँच दिन की छुट्टी लेनी है, पाँच दिन की छुट्टी लेगा तो वो छुट्टी ऐसे ही लेता है, क्योंकि लेबर का काम करता है, महीने में बीस दिन ही काम कर पाता है, थका रहता है। जिस दिन छुट्टी है वो पाँच दिन जाके काम कराया और उसकी सब्सिडी मिल गई, छः हज़ार रुपये उसके आ गए। सरकार को पता है, देखिए कम खर्चे में हम वोट खरीद ले रहे हैं। जो पुअर तबका है ना, वो लॉयल है, वो वोट दे के आता है, मेहनत करके जाता है, वोट दे के आता है, बदले में दो बिरयानी भी कमा लेता है, दो बोतल शराब भी कमा लेता है। और जो middle class है वो गधा है, वो जाके नोटा दबा देता है। नोटा दबा के बड़े चौड़ में चलता है कि हमें किसी से कोई मतलब नहीं, हम सीमा पे अपनी रक्षा भी खुद ही कर लेंगे, हम वहाँ जाके बताएँगे, हम अपना टीसीएस का आईडी कार्ड चमका देंगे तो पाकिस्तान हमको गोली नहीं मारेगा। इस भाव में रहता है और ज़िंदगी भर परेशान रहता है, गुलाम रहता है। कभी किसी भी दिन के समय किसी भी टपरी पे आराम से बैठ के दो घंटे तक चाय सुड़कने का समय middle class के पास नहीं होता है, क्योंकि वो अभी माया में फंसा हुआ है, वो भी गुलाम है, कॉरपोरेट गुलाम है। अच्छा, middle class के कुछ गुलामों ने ऐसा भी समझौता कर लिया है पट्टे पे कि भैया हम चुनाव नहीं लड़ सकते, हमें नौकरी मिली है तो अपनी कंपनी के साथ समझौता कर लिया है कि हम चुनाव नहीं लड़ सकते। भैया लोअर क्लास चुनाव लड़ने के लिए हमेशा तैयार है, चुनाव से छोटी लड़ाइयाँ भी लड़ने को तैयार है, थोड़ी बड़ी लड़ाइयाँ भी लड़ने को तैयार है। भीड़ में जाते हैं, गोली खा के भी आ जाते हैं कार सेवा में, ज़रूरत पड़े तो मोहल्ले में बीस लोग इकट्ठा हो जाते हैं अपने अधिकार के लड़ने के लिए, पंचायत में लड़ लेते हैं। इनके पास ग्रुप होता है। तो middle class को चाहिए कि बीस लोगों का, तीस लोगों का, पचास लोगों का ग्रुप हमेशा अपने साथ रखे, इससे बड़ी सुविधा होगी। कभी पुलिस में केस हो, आप अकेले जाइए, पुलिस एफआईआर नहीं लिखेगी। बीस लोग को लेके जाइए, थाने के बाहर करा दीजिए इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। पुलिस को समझ आ जाएगा कि इनकलाब आ चुका है, भारत आज़ाद हो चुका है, तो आपकी एफआईआर लिख दी जाएगी। आपका कहीं भी दिक्कत हो सरकारी दफ्तर में, आप खाली बीस लोगों को ले जाइए। आपका किसी से झगड़ा हो जाए, बीस लोगों को ले जाइए। और यदि आप थोड़े से middle class से अमीर होने के तादाद पे है तो ये बीस लोग आपको अमीर कराएँगे। बीस लोगों को बड़ा खुश रखिए और इनको आप सस्ते लेबर के रूप में उपयोग कीजिए, जैसे टीसीएस आज आपका कर रही है, और इनसे आप काम करवा के महंगा बेच सकते हैं। इस प्रकार से आप अमीर बन सकते हैं और आपके लिए भी budget में स्कीम आने लगेगी। और नहीं तो आप तीस लोगों को रखिए, पचास लोगों को इकट्ठा कीजिए, उन्हें उनकी स्कीम दिलवाने लगिए, क्यों ज़्यादातर स्कीम तो पहुंचती नहीं है। उन पर ध्यान दीजिए थोड़ा कि इन्हें स्कीम मिल जाए। और देखिए स्कीम का मज़ा आपको भी आने लगेगा।
क्योंकि यही लोग आपको दे देंगे पैसा, स्कीम पहुँचा पहुँचा के। और बहुत बेसिक सी प्रॉब्लम होती है गरीब लोगों की, कोई पासपोर्ट नहीं बना पा रहा, कोई बैंक में खाता नहीं खुला पा रहा, किसी ने मतलब खुलाया है सरकारी बैंक में, उसमें ये समस्या आ रही है, किसी ने सरकारी इंश्योरेंस का लाभ नहीं उठा पा रहा, कोई सब्सिडी नहीं ले पा रहा। ये छोटी मोटी प्रॉब्लम जो बड़े आराम से आप मोबाइल फ़ोन से सॉल्व कर सकते हैं, बड़ी बड़ी कहानियाँ सुना के। और ये आपको फ्री में जोक भी सुना देंगे। जैसे middle class जाता है जोक सुनने स्टैंड अप कॉमेडियन के पास, वो पाँच सौ रुपये लेता है, आप ही की बेइज्जती करता है, वो फिर बोलता है कि यही जोक था, इसका आप मज़ा ले लीजिए। इससे अच्छा भैया कुछ गरीब दोस्त बना लीजिए, बीस पच्चीस तीस गरीब दोस्त जितने आप बना सके बनाइए। धीरे धीरे आपका नेटवर्क बढ़ेगा, आपका जलसा होगा, आपकी मतलब चौड़ होगी, आप कहीं भी जाएंगे। और ये middle class बोलता है कि हमें right to free free speech है। भैया फ्री स्पीच कहाँ पे है? सड़क पे है, तुम्हारी कोई सुनता नहीं है। फ्री स्पीच का मतलब क्या होता है कि कोर्ट में बोल सको। कोर्ट में तुम ऐसे हाथ हल्का सा उठा दोगे तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग जाता है। ज्यूरी का अधिकार मांगो, ज्यूरी का। middle class के साथ एक बहुत बड़ी समस्या ये है कि एक वोट से संतुष्ट है, अधिकार मांग सकते हैं। ऐसे ऐसे अधिकार मांगिए कि आपको नेगलेक्ट करना नामुमकिन हो जाए। पहले बंदूक रखने का अधिकार मांग लीजिए, कि आपको खुजली भी हो तो गोली चल जाए, तो आपको खुजली होने नहीं देगी सरकार। दूसरी बात, ज्यूरी का अधिकार मांग लीजिए, कोर्ट में फैसला सुनाने का। ये कुछ लोग हैं जिनको बेल एप्लीकेशन नहीं लिखना आता, ये जज बन चुके हैं और इतना भ्रष्टाचार, नो एंट्री में गाड़ी चलाते हैं और ऐसे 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 नीली बत्ती चमका देते हैं, इन पे केस भी नहीं होता। ये बड़ी समस्या है, बड़ी समस्या है। क्रांति की तो ज़रूरत है, लेकिन middle class को क्रांति भी नहीं चाहिए। कोई भांग पी कर ये सो रही है। क्रांति का भी सपना गरीबों को ही दिखाना बेहतर रखता है, क्योंकि टीसीएस की नौकरी में फ्री कॉफ़ी मिल जाती है। धन्यवाद, राम राम।